नमस्कार आप सबको। आशा करती हूँ जो भी ये वीडियो देख रहा है वो सुरक्षित है, अपने घर पे है, तंदुरुस्त है। भगवान जी आपको तंदुरुस्त बनाई रखें। आज एक वाक्य सुनाना चाहती हूँ, एक कहानी अपने पूर्वजों की, जो कुछ ही दिन पहले मेरी मम्मा से मुझे सुनने को मिली। डर वाली है थोड़ी सी, बट आज के इस माहौल में डरना शायद ज़रूरी है। मेरी आज सुना है, हम सुनते भी हैं कि 1947 ने हमारे पंजाब को और लोगों को या पूरे हिंदुस्तान को बोलें, बहुत हिला के रख दिया था। उससे पहले भी एक दर्दनाक हादसा हुआ था। उसके बारे में एक अलग से ही खबरें सुनने को मिलती हैं। कभी उन्नीस की जंग के बीच में उसका कभी ज़िक्र हुआ नहीं है। वो था कोरोना जैसा ही सौ साल पहले आया एक वायरस। मेरी माँ के दादाजी शमाल करके पाकिस्तान में एक जगह है, मैंने अभी कुछ दिन पहले उसके बारे में खोजबीन करी थी, ज़्यादा कुछ पता नहीं चला, आपको पता चले तो ज़रूर बताना। पाकिस्तान में शमाल जगह में एक भरा पूरा परिवार रहता था। चार भाई, उनकी बीवियाँ, बच्चे, सब मिला के सत्तर को लोग होंगे। अच्छा कारोबार था, गहने, जेवरात सब। चालीस कमरों की हवेली थी, उसमें काफ़ी लोग रहते थे और बहुत सुखी संसार था। ये एक सत्य घटना है। तो एक दिन यही बीमारी की वजह से, उस टाइम सौ साल पहले बीमारी आई थी जो, उसकी वजह से पाँच लोग मर गए। बहुत लोग परेशान हुए। अपने ही घर परिवार का जब इंसान मर जाता है तो क्या इंसान की हालत होती है वो समझ सकते हैं आज। आज शायद हर कोई समझ सकता है, क्योंकि हर किसी का परिजन कोई ना कोई कुछ ना कुछ उसको हुआ ही है।
पाँच लोग मरे तो उसका संस्कार करने के लिए लोग गए वहाँ पर। उस टाइम पे कहाँ कार, स्कूटर वो सब था। जब वापस आए तो दस लोग वहाँ पर मर गए और हवेली में। बोलते हैं कि लूज़ मोशंस लगते थे और वॉमिट लगती थी और इंसान मर जाता था। पता ही नहीं चलता था हो क्या रहा है। ऐसे करते करते लोग मरते चले गए। स्टार्टिंग में तो संस्कार किया गया, लेकिन उसके बाद संस्कार करना बंद कर दिया गया। सत्तर लोगों का परिवार, बीवी, बच्चे सब सब मरने शुरू हो गए। बचा कौन? एक मेरी मम्मा के दादाजी, वो भी गए। दादी बची, दादी के झोली में छः महीना छः महीने के मेरे नानू, वो बचे। नानू के बड़े भाई ढाई साल के, वो बचे। और तीन दादा के भाई। उस टाइम पे जो काम किया जाता था ना, उससे उस नाम, इंसान का नाम पड़ जाता था। तो ये लोग तीन भाई, एक मम्मा की दादी, एक उनके पापा मतलब मेरे नानू और नानू का भाई, सिर्फ़ ये छः लोग बचे सत्तर लोगों में से। ये लोग अपने ही परिवार को ऐसे ही तड़फता छोड़कर, मरता हुआ छोड़ के बिना उनका संस्कार किए हवेली को छोड़कर पैदल ही चल पड़े। ना पैसा लिया, ना गहने लिए, बस निकल पड़े वहाँ से। रोते हुए आँखों में आँसू और झोली में बच्चा। खुद सोचो, एक औरत की क्या हालत रही होगी और वो आदमियों की, जिनके बच्चे, जिनकी बीवी उनके समक्ष तड़फती रही और शायद मरती भी रही, पता ही नहीं चला। पैदल पैदल वो लोग अमृतसर आ बसे। ये उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले की जंग जो शायद नेचर से थी हमारी, उसने भी तो कितने लाखों लोगों को, शायद करोड़ों को ही मार दिया था। पूरे परिवार के परिवार, गाँव के गाँव ख़त्म हो गए थे। ये सौ साल बाद दोबारा आया है, पता नहीं कितनों को लेके जाएगा। सौ साल पहले भी दूसरी वेव में ही बहुत सारे लोग मरे थे और ये अभी दूसरी वेव ना जाने कितनों को लेके जाएगी। भगवान से दुआ करती हूँ कि भगवान जी सबको सलामत रखे, अपना ध्यान रखिए, वैक्सीनेशन ले लीजिए। मैंने अभी एक वीडियो डाला था वैक्सीनेशन लेने वाले लंग्स और वैक्सीनेशन ना लिए हुए लंग्स का, कृपया उसको ज़रूर देखें मेरे फेसबुक पेज पे। अपना ध्यान रखें, प्राणायाम, योग, कपालभाति सब करते रहें, गर्म पानी पीते रहें, स्टीम लेते रहें और कृपया बाहर ना निकलें, मत निकलें। जान है तो सब कुछ है, है ना? अब तक के लिए नमस्कार।